अस्सलाम वालेकुम। आज हम Oxford Modern English book one का एक यूनिट देखने जा रहे हैं जो कि एक फॉर्म है बी और M S E S Learning Facilitation Center की तरफ से मैं हूं फ़र्रुख। हमेशा की तरह मैं आपसे कहूँगा कि जो भी वीडियो हम बना रहे होते हैं उसको देखने से पहले आप डिफ़िकल्ट वर्ड्स को अंडरलाइन कर लें और उसकी मीनिंग डिक्शनरी से निकाल लिया करें। इससे आपकी डिक्शनरी स्किल्स बहुत अच्छी हो जाएंगी जो कि बहुत ज़रूरी हैं। और साथ में आपको जब मैं लेसन समझा रहा हूँ तो उस वक्त आप वर्ड्स के पीछे नहीं भाग रहे होंगे, बल्कि आपका ध्यान लेसन को समझने की तरफ होगा। ठीक है। मज़े की बात यह है कि इस फॉर्म के अंदर कोई सवाल जवाब भी नहीं है, ये बस आखिर में एक फॉर्म दी हुई है, तो इसको पढ़ना और समझना है। अच्छा, समझने के लिए इसमें काफ़ी कुछ है, काफ़ी डिटेल, काफ़ी डेप्थ में बातें की हुई हैं आप लोगों की एज के हिसाब से, तो मुझे थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो समझते हैं, शुरू करते हैं। उम्मीद है आपने डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग निकाल लिए होंगे। ठीक है भाई। तो बी का मतलब है आपको ऐसा रहना चाहिए, आपको ऐसा होना चाहिए। ठीक है। Be good to your friends, be true to your word, be sure to speak well because you will be heard. Be loved and show love, be kind, be giving and kind, be strong, be gentle and clear in your mind. Begin each day with a smile on your face, believe that you'll surely win any race. Be good to your friends, अपने दोस्तों के साथ अच्छे रहें, अच्छा बर्ताव करें, उनके साथ अच्छे रहें। और be true to your word, और जो कहें उस पर उस पर पूरा उतरें। Being true to your word का मतलब अपनी बात को सच साबित करें, यानी जो कहें वो करके दिखाएं। ठीक है। Be sure to speak well, इस बात को यकीनी बनाएं कि आप अच्छी बात कहें, आपके मुंह से अच्छी बातें निकला करें, गंदी बातें, बुरी बातें, किसी का मजाक उड़ाना, झूठ बोलना, कोई गलत अल्फाज मुंह से निकालना, तो इस तरह की चीज़ें ना निकलें। इस बात को यकीनी बनाएं कि आपके मुंह से अच्छी बातें निकलें। Because you'll be you'll be heard, क्योंकि आपकी बातें सुनी जा रही होती है ना, आप सुने जाएंगे, आपको सब तरफ लोग सुन रहे होंगे। तो अगर आप गलत बात मुंह से निकालेंगे, बुरी बात मुंह से निकालेंगे, तो लोग आपके बारे में बुरा सोचेंगे। Be loved and show love, आप ऐसा करें, कुछ ऐसे बिहेवियर्स अपनाएं अपनी ज़िंदगी में, ऐसा करें कि लोग आपसे मोहब्बत करने लगें। बी लव्ड, लोग आपसे मोहब्बत करने लगें। एंड शो लव, और आप लोगों को मोहब्बत शो करें, आप लोगों को लव शो करें। ठीक है। लोगों को के साथ ऐसा बर्ताव करें कि लोग आपसे मोहब्बत करें और आप लोगों से मोहब्बत करें। बी गिविंग एंड काइंड, और आप ऐसे बने कि जो देने वाला हो, ऐसा शख्स हो जो लोगों को चीज़ें देता है।
Be giving, एक ऐसा शख्स बने जो कि देता है, ठीक है, लोगों को देता है, उन पर खर्च करता है, उनको गिफ्ट्स देता है, छोटी छोटी चीज़ें देने में उसको कोई मसला नहीं होता, ठीक है। और एंड बी काइंड काइंड और मेहरबान रहें, लोगों के साथ मेहरबानी करें, लोगों के साथ अच्छा सलूक करें, लोगों को फेवर्स दें, ठीक है। तो जैसे छोटी छोटी बात होती है ना कि अगर किसी के पास पेंसिल नहीं है तो आपने शेयर करा ली। अब ये भी नहीं है कि रोज़ाना सारी पेंसिलें बांट के आ जाएं School में। जब किसी से कुछ शेयर कराते हैं तो उसका तरीक़ेकार क्या होता है कि अगर आपको पेंसिल आपके पेरेंट्स ने दिलाई है तो आप किसी को गिफ्ट तो नहीं दे सकते जब तक कि उनसे पूछ ना लें। तो शेयर कराने का तरीक़ा ये होता है कि अगर School में किसी के पास नहीं है तो आपने उसको काम करने के लिए दी, लेकिन याद से उससे वापस भी ले ली, ठीक है ना। तो इस तरह से आप लोगों के साथ मेहरबानी कर सकते हैं। Be strong, be gentle and clear in your mind. आप स्ट्रांग बने, मजबूत बने, लेकिन उस स्ट्रांग बनने का मतलब ये नहीं है कि आप लोगों के साथ सख्त हो जाएं, बल्कि आप लोगों के साथ नर्म रहें। स्ट्रांग होने का मतलब ये है कि आपने जो करने का फ़ैसला कर लिया आप वो ज़रूर करते हैं, तो ऐसे लोग स्ट्रांग होते हैं, ठीक है। जो सोच लिया कि मैं ये काम आज शाम तक कंप्लीट कर लूँगा तो बस वो ज़रूर करेंगे, ऐसे लोग स्ट्रांग होते हैं। स्ट्रांग का मतलब ये नहीं होता कि उठा उठा के चीज़ें फेंक, जो ज़्यादा चीज़ें उठा के फेंक सकता है वो ज़्यादा स्ट्रांग है, जो ज़्यादा वज़न उठा लेगा वो ज़्यादा स्ट्रांग है। स्ट्रांग वो है जो अपनी बात पे ज़्यादा पक्का कायम रह सकता है। तो अगर आपने कहा मैं शाम तक ये काम कर लूँगा, तो अगर आप वो कर कर लें तो आपको कहा जाएगा आप बहुत स्ट्रांग हैं, ठीक है। लेकिन बी जेंटल, साथ में ही लोगों के साथ बहुत आराम से, बहुत प्यार मोहब्बत से बात करने की आदत डालें। And clear in your mind, और आपका जहन बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि आपको आज क्या करना है, आपको अपनी ज़िंदगी में क्या करना है, आपको क्या बनना है, आपके रूटीन्स क्या हैं, हर चीज़ आपको वाज़ेह होनी चाहिए। आपको ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जो है वो सोच रहे हो पता नहीं अब क्या करना है, पता नहीं अब क्या करूँ, ये करना था कि नहीं करना था, ये होना चाहिए था कि नहीं होना चाहिए था। आपके इर्द गिर्द की चीज़ों के बारे में आपको बहुत क्लियर हो, इतने बजे उठूँगा, इतने बजे School जाऊँगा, इतने बजे होमवर्क करूँगा, अपने रूटीन्स के बारे में क्लियर हों, अपने पेरेंट्स के साथ कैसे बिहेव करना है आपको अच्छी तरह पता हो, टीचर्स के साथ कैसा बिहेव करना है अच्छी तरह पता हो, दोस्तों के साथ कैसे रहना है अच्छी तरह पता हो, ठीक है, स्ट्रेंजर्स के साथ कैसा करना है, उनके साथ बात नहीं करनी है आपको अच्छी तरह पता हो। तो ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए जो आपके आसपास हो रही हैं। ये कहना चाह रहे हैं यहाँ पे आपसे। Begin each day with a smile on your face. अपने हर दिन की शुरुआत ऐसे करें कि आपके चेहरे पे एक मुस्कुराहट हो, आप खुश हों। ज़ाहिर है इस बात पे खुश हों कि आप कितने लकी हैं, अल्लाह ताला ने आपको कितना कुछ दिया है और आप यकीनन कुछ अचीव करने जा रहे हैं। School जा रहे हैं तो School में यकीनन कुछ अच्छा पढ़ने जाएंगे, कुछ सीख के आएंगे, अच्छे से मार्क्स लेके आएंगे। तो आपके चेहरे पे मुस्कुराहट होनी चाहिए, ना सिर्फ ये कि दिन के शुरू में होनी चाहिए, बल्कि वो मुस्कुराहट फिर आपको सारा दिन कैरी करनी है। Begin each day with a smile on your face. हर दिन शुरू करें अपने चेहरे पे एक मुस्कुराहट के साथ। Believe that you will surely win any race. और इस बात पे यकीन रखें कि कोई भी मुकाबला हो, कोई भी रेस हो, आप वो ज़रूर जीतेंगे, चाहे वो पढ़ाई की रेस हो, चाहे वो आ, कोई स्पोर्ट्स में हो। अच्छा, ये यकीन रखना चाहिए और सिर्फ यकीन रखना काफ़ी नहीं होता, बल्कि उस पर उसके लिए मेहनत भी करनी पड़ती है। तो यकीन रखें और उस यकीन के साथ मेहनत करें। और तीसरी बात भी ज़रूर समझें कि सिर्फ विन करना ही खुशी नहीं होती। खुशी असल तो ये होती है कि आपको आपने एक काम के लिए मेहनत की, अपने पूरी एफ़र्ट की, उसके बाद नतीजा जो भी आए डज़न्ट मैटर। हो सकता है कि किसी और ने उससे भी ज़्यादा एफ़र्ट की हो तो वो विन कर गया, उस पर रोना धोना, मुंह बनाना, नाराज़ होना, जेलसी करना, ये अच्छी बात नहीं है। जैसे कि एक एक मैच खेलने जाते हैं तो मैच खेलने में कितना मज़ा आता है ना, कोई टीम जीतेगी तो कोई हारेगी भी। तो अब हारने वाले रोते ही रहे, हमें तो मज़ा ही नहीं आया। नहीं, मज़ा आया था, एफ़र्ट करने का मज़ा आया था, जान लगाने का मज़ा आया था। हर तरह के जो स्पोर्ट्स होते हैं उसमें ऐसे ही होता है कि कोई विनर होता है, कोई लूज़र होता है, लेकिन जो लूज़ करता है वो कोई बैड थोड़ी फील करना चाहिए उसको कि भाई मैं तो बस अब मुझे मज़ा ही नहीं आया इस खेल में। नहीं, बहुत मज़ा आया, खेलने का अपना मज़ा था, सही है ना भाई। तो ये यकीन रख के आप घर से निकलें कि आप अपनी पूरी कोशिश करेंगे जीतने की और उसके लिए आप हार्ड वर्क भी करेंगे, अपनी एफर्ट्स भी करेंगे, उसके बाद नताइज जो भी आए doesn't matter, you will be happy. ठीक है जी। तो उम्मीद है यहाँ पे आपको अच्छी सी पोएम भी समझ में आ गई होगी। question आंसर्स तो कोई थे नहीं, लेकिन जब आपसे कोई पूछेगा कि क्या था भाई इसमें, तो आप उसको अच्छा से एक्सप्लेन कर सकेंगे। ठीक है जी, बस यहाँ पे आपसे इजाज़त चाहते हैं, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। फिर किसी और अच्छे से लेसन के साथ मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।